गरीब नूडल्स वाली जेठानी की घमंडी देवरानी। तुम दोनों की इस छोटी छोटी भूख का इलाज है ये नूडल्स। कौन कौन खाएगा नूडल्स बताओ?
पहले मैं खाऊँगा माँ।
नहीं, पहले मैं खाऊँगा भाभी जी।
मेरी मम्मा मुझे पहले देगी नूडल्स।
तुम्हारी मम्मा से पहले वो मेरी भाभी हैं, पहले तो मैं ही खाऊँगा।
ऐसा बोलकर चिराग ध्रुव को गोदी में उठा लेता है और गोल गोल घुमाने लगता है।
बस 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 करो चाचू।
अच्छा, आप चाचा भतीजे एक साथ नूडल्स खाएँगे?
चलो तुम दोनों बैठ जाओ, मैं तुम्हें नूडल्स परोसती हूँ। आराधना ऐसा कहकर अपने बेटे और देवर को नूडल्स परोसती है, जिसके बाद वो दोनों नूडल्स बहुत अच्छे से खाते हैं। आराधना एक विधवा थी। शादी के एक साल बाद ही एक दुर्घटना के चलते उसके पति की मृत्यु हो गई थी, जिसकी वजह से वो बहुत अकेली हो गई थी। लेकिन उसने अपने परिवार को जोड़ रखा था। अपनी सास की देखरेख करना, सबकी जरूरत का ध्यान रखना आराधना को अपना कर्तव्य लगता था। देवर जी, ये कपड़ों की बाल्टी जरा छत पर रखवा दीजिए। आराधना अपने देवर को काम बताती है, लेकिन उसका देवर फोन में देख देख कर हंसता रहता है। देवर जी, क्या हो गया है आपको? आप तो मेरी बात ही नहीं सुन रहे हो। कहाँ बिजी हो इतना और फोन में देखकर बस मुस्कुराए जा रहे हो। आराधना के इस तरह कहने पर चिराग आराधना को देखकर कहता है,
मुझे माफ कर दो भाभी जी, मैंने ध्यान ही नहीं दिया आपकी तरफ। वो दरअसल बात यह है कि
क्या बात है देवर जी, मैं सब जानती हूँ। कौन है वो लड़की जिसे आप इतना प्यार करने लगे हो? उसके आगे आपको भाभी दिखाई ही नहीं देती।
अरे भाभी, आपको कैसे पता?
तुम्हारे हालचाल से मुझे सब पता चल गया। चलो बताओ कौन है वो और कब मिले, कहाँ मिले, मुझे ये सब कुछ जाना है, सब बताओ।
फेसबुक पर एक लड़की से मेरी बात हुई थी भाभी, वो बहुत सुंदर है। मैं और वो एक दूसरे से बहुत प्यार करते हैं।
पहले मुझे अपनी पसंद तो दिखाओ जरा, मैं भी तो देखूं तुम्हारी पसंद कैसी है। फेसबुक की फोटो निकालकर चिराग अपनी भाभी आराधना को दिखाता है। लड़की तो अच्छी है, कब कर रही हो तुम शादी?
बहुत जल्द मैं आपकी देवरानी को इस घर के अंदर ले आऊंगा।
इस तरह चिराग अपनी भाभी आराधना के साथ तनीषा के घर वालों से बात कर लेता है और यहाँ आराधना अपने देवर की शादी के लिए अच्छे से इंतजाम करना शुरू कर देती है। आखिर मेरे देवर की शादी है, सारे फंक्शन अच्छे से होने चाहिए। आज हल्दी की रस्म है। आराधना हल्दी मिक्स करके अपने देवर को लगाने के लिए उसके पास जाती है, लेकिन उससे पहले उसका देवर कहता है,
अरे भाभी, सुबह से आपने मुझे खाने को कुछ नहीं दिया। मुझे आपके हाथों के बने हुए स्वादिष्ट नूडल्स खाने हैं।
देवर जी, पहले अपनी हल्दी की रस्म तो पूरी कर लो।
अब तो पहले चाचा और भतीजा नूडल्स खाएंगे और उसके बाद ही हल्दी की रस्म होगी।
आराधना ये सुनकर हंसने लगती है और पहले नूडल्स बनाकर लाती है। वो दोनों नूडल्स खाते हैं और उसके बाद चिराग अपनी हल्दी की रस्म पूरी करवाता है। इस तरह बहुत चाव से आराधना अपने देवर के हर एक रीति रिवाज को पूरा करवाती है और धूमधाम से बारात शहर दिल्ली में लेकर जाती है। लो चली मैं अपने देवर की बारात लेके, लो चली मैं।
लगता है भाभी, मुझसे ज्यादा तो आप खुश हो।
खुश तो होना ही है, आखिर मेरे देवर की शादी जो है। तुम्हारी शादी में तो मुझे अपने सारे अरमान पूरे करने हैं।
बैंड बाजे के साथ आराधना अपने देवर की बारात लेकर जाती है, जिसके बाद वो तनिषा से उसकी शादी करवाकर तनिषा को गांव में अपने साथ घर ले आती है। आओ तनिषा, इसे अपना ही घर समझो, आज से तुम इस घर की छोटी बहू हो। आराधना तनिषा को घर के अंदर लेकर आती है।
नमस्ते चाची जी, आप बहुत प्यारी हो, welcome home.
अरे वाह, ध्रुव चाचा को भूलकर चाची पर सीधा निशाना।
चिराग की बात सुनकर सब लोग हंसने लगते हैं कि तभी तनिषा कहती है, मैं बहुत ज्यादा थक गई हूँ चिराग, क्या मुझे थोड़ी देर आराम करने के लिए मिल सकता है? शहर से ये सफर बहुत लंबा पड़ गया। ये सुनकर कौशल्या को थोड़ा सा अजीब लगता है। छोटी बहू, अभी तुम्हें आए हुए दो मिनट भी नहीं हुए हैं और तुम कमरे में जाने की बात कर रही हो। थोड़ी देर हमारे साथ बैठो, बात करो। कोई बात नहीं माँ, देवरानी जी थक गई होंगी, उन्हें थोड़ी देर आराम कर लेने दीजिए। चिराग, तनिषा को अपने कमरे में ले जाओ। आराधना की बात सुनकर चिराग अपनी पत्नी को अपने कमरे में ले जाता है, जिसके बाद आराधना अपने हाथों से खाना बनाकर अपनी देवरानी के लिए भिजवाती है। चिराग, तनिषा के लिए खाना ले जाओ।
मैं उसे यहीं बुला लेता हूं ना भाभी जी।
उसका जब मन करेगा वो आ जाएगी, फिलहाल तुम उसका खाना उसके कमरे में ही ले जाओ। इस तरह चिराग तनिषा का खाना उसके कमरे में ही ले जाता है। अब तनिषा को इस चीज की आदत हो गई थी, वो किसी के साथ खाना ही नहीं खाती थी और साथ में घर का कोई काम भी नहीं करती थी। कुछ दिनों में आराधना की तबीयत बहुत ज्यादा खराब हो जाती है, जिसके चलते चिराग तनिषा को घर के काम करने के लिए बोलता है।
तनिषा, भाभी की तबीयत ठीक नहीं है, तुम घर के काम कर लो।
न चाहकर भी तनिषा को घर के काम करने पड़ते हैं, जिससे वो बहुत ज्यादा तंग आ जाती है। देखो चिराग, तुम्हें पता है मैं शहर की रहने वाली हूँ और मुझे यहाँ रहने में बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा है। यहाँ के तौर तरीके मेरी समझ से बाहर हैं। अब मैं यहाँ और नहीं रह सकती। तुम मेरे साथ मेरे डैडी के घर चल रही हो या नहीं, मुझे बताओ।
मैं अपने परिवार को छोड़कर कैसे जा सकता हूँ तनिषा?
ठीक है फिर तुम रहो इस नरक में, मैं तो यहाँ से जा रही हूँ। ये सुनकर चिराग हैरान हो जाता है।
रुको तनिषा, मैं तुम्हारे बिना कैसे जीऊंगा, मैं भी तुम्हारे साथ चलूंगा।
इस तरह चिराग अपनी जिम्मेदारियों को छोड़कर तनिषा के साथ दिल्ली में उसके अमीर डैडी के पास पहुंच जाता है। यहाँ आराधना अकेली पड़ जाती है, जिसके चलते घर में बहुत सी परेशानियां भी आ जाती हैं। बहू, मेरी दवाई खत्म हो गई है और घर में राशन का एक दाना भी नहीं है।
माँ, टीचर ने मुझे कहा है कि जब तक मेरी फीस भरी नहीं जाएगी मैं स्कूल में नहीं आ सकता।
इतनी सारी परेशानियों को देखकर आराधना काम ढूंढने का फैसला कर लेती है, लेकिन उसे काम कहीं नहीं मिलता। मुझे कहीं काम तो मिल ही नहीं रहा है, अब मैं क्या करूं? कुछ ही दूरी पर उसे एक नूडल्स बनाने वाला दिखाई पड़ता है। नूडल्स तो मैं भी बहुत अच्छा बनाती हूँ, तो क्यों ना मैं भी नूडल्स बनाने का काम खोल लूं? आराधना अपने पति की आखिरी निशानी उसका मंगलसूत्र बेचकर मिले हुए पैसों से नूडल्स की दुकान खोलती है, लेकिन गांव में ज्यादा कोई नूडल्स नहीं खाता, जिसके चलते उसकी ज्यादा कमाई नहीं हो पाती। ये तो सिर्फ घर का खर्च चलाने जितने ही पैसे हैं, इसमें तो कुछ नहीं हो पाएगा। क्यों ना मैं नूडल्स शहर में इंडिया गेट पर बेचना शुरू करूं, वहां बहुत लोग आते हैं।
ऐसा सोचकर आराधना गांव से शहर तक का सफर करती है। आराधना अपने घर से रोजाना शहर में इंडिया गेट पर जाती है और वहां नूडल्स की दुकान लगाती है। शहर में आराधना के हाथों के नूडल्स लोगों को बहुत पसंद आते हैं और उसकी दुकान पर भीड़ इकट्ठी हो जाती है। मुझे भी नूडल्स चाहिए। हम्म, वेरी यमी नूडल्स। इस तरह आराधना नूडल्स बेच रही थी। उसी दिन वहां पर तनिषा अपने माता पिता और चिराग के साथ इंडिया गेट घूमने के लिए इंडिया गेट पर आती है। कितना अच्छा लग रहा है पूरे परिवार के साथ बाहर आकर। हम्म, चलो कुछ खाते हैं, वहाँ काफी भीड़ लग रही है, देखते हैं वहाँ क्या है। तनिषा जैसे ही नूडल्स वाले के पास पहुंचती है, वहां और कोई नहीं, उसकी जेठानी आराधना ही होती है। साथ में ध्रुव भी होता है। ध्रुव अपने चाचा चिराग को देखते ही उसे गले से लगा लेता है।
चाचा चाचा, आप कहाँ चले गए थे? मुझे आपकी बहुत याद आई।
ध्रुव, तुम यहाँ? और भाभी तुम यहाँ? नूडल कब से बेचने लगी?
तनिषा के माता पिता ये देखकर ही नूडल वाली और कोई नहीं बल्कि उसकी बेटी की जेठानी है, वो आराधना से पूछते हैं।
बेटी, तुम गांव से यहाँ पर नूडल्स बेचने क्यों आई हो? ऐसा क्या हो गया है?
आराधना की आंखों में नमी आ जाती है और वो तनिषा के पिता से कहती है, देवर जी तो आपकी बेटी के साथ आपके घर पर रहने लगे हैं। मैं अपने परिवार को छोड़ तो नहीं सकती थी। मेरे पति के बाद मेरी सास और मेरा बेटा ही मेरा परिवार है। उनकी जरूरत को पूरा करने के लिए इसके अलावा मेरे पास कोई और चारा नहीं था।
तुम तो बहुत समझदार हो आराधना बेटी। तनिषा, तुम्हारी जेठानी इतनी अच्छी है और तुम उन्हें छोड़कर यहाँ मेरे पास रह रही हो। तुमने यह गलत किया है, तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए था।
राज अपनी बेटी को समझाता है, जिसके बाद तनिषा अपने पिता की बात मान लेती है और वो चिराग को लेकर वापस गांव में आराधना के पास रहने के लिए तैयार हो जाती है। अब आराधना इसी तरह इंडिया गेट पर नूडल्स बेचती है और वहीं चिराग अच्छी कंपनी में काम करके घर चलाता है और घर को तनिषा संभालती है, जिसके चलते सब एक साथ खुशी खुशी रहने लगते हैं।